Hello everyone, welcome back to Mera Apna School. अस्सलाम वालेकुम, how are you guys and कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से होंगे। चलिए अब हम जो चैप्टर शुरू कर चुके थे वो चैप्टर था propagation and reflection of light, और इसके अंदर हमने कई सारी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। और अब जो अहम टॉपिक आज का है वो है बेसिकली आपके पास रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का रिफ्लेक्शन। ठीक है, देखिए रिफ्लेक्शन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या होता है वो हम आज इंशाल्लाह इस बात को समझेंगे, और फिर उसके बाद लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के एतबार से भी डिस्कस करेंगे। लेकिन first we should know about reflection, what is reflection, और ये लाइट का जो रिफ्लेक्शन होता है वो uh, किस तरह से होता है और uh, कैसे ये uh, मुमकिन है, इसको हम आज उसकी वजह को भी समझेंगे। और फिर उसके बाद जो इसका प्रिंसिपल है, इसी बेसिस पर जो प्रिंसिपल बनाया गया है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, उसको भी इंशाल्लाह कोशिश रहेगी कि किसी वीडियो के अंदर कर लें, नहीं होता तो नो प्रॉब्लम, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को रखेंगे। चलिए रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की डेफिनेशन को पढ़ते हैं। When a light ray travelling in one medium, ठीक है, अगर लाइट रे जो है वो किसी एक मीडियम से ट्रैवल करती हुई आ रही है। अब एक मीडियम का मतलब ये हुआ कि अगर मैं आ, ये समझ लेता हूँ कि जो है ये आपके पास सिंपली एक लाइट रे है, ठीक है, और आ, ये इस वक्त किसी एक मीडियम से ट्रैवल करते हुए आ रही है, तो स्ट्रेट बनानी है हमने, ये हमारे पास एक लाइट रे आ गई, ठीक है, और ये किसी एक मीडियम में मौजूद है जो यहाँ पर प्रोपेगेट या ट्रैवल कर रही है। Travelling in one medium strikes the surface of another medium. हम मानकर चलते हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक दूसरा मटेरियल है जो आ, हम ये सपोज कर लेते हैं कि ये जो भी मटेरियल होगा वो एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल होगा, ठीक है, ट्रांसपेरेंट मटेरियल होगा। तो ट्रांसपेरेंट मटेरियल की वजह क्या है वो मैं एट the end इस वीडियो में आपको समझाता हूँ कि ट्रांसपेरेंट ही क्यों लिया हमने, ओपेक मटेरियल क्यों नहीं लिया, ठीक है। तो ये आपके पास सिंपली एक लाइट रे आ गई जो ऑलरेडी एक मीडियम में मौजूद थी, और जिस मीडियम में मौजूद थी उसे हमने नाम दे दिया कि उस मीडियम के अंदर वो जो है बेसिकली ट्रैवल कर रही थी, ठीक है। अच्छा, अब ये जो लाइट रे जो कि जिस मीडियम में मौजूद है स्टार्ट में और यहाँ पर ट्रैवल करती हुई आ रही है, तो इस लाइट रे को आप इंसिडेंट इंसिडेंट रे कहोगे, इंसिडेंट इंसिडेंट रे, ठीक है, ये इंसिडेंट रे कहलाएगी क्योंकि ये इनिशिएट कर रही है, और इंसिडेंट यानी स्टार्टअप लाइट यानी जो लाइट रे बेसिकली किसी मीडियम में मौजूद है और अब वो किसी दूसरे मीडियम को स्ट्राइक करती है, तो इसका मतलब ये हुआ before the striking, before the striking वो लाइट रे जो कहलाएगी वो इंसिडेंट रे कहलाएगी, ठीक है। Strike the surface of another medium, strike कर लिया उसने इस पॉइंट पर, और ये दूसरा एक मीडियम है, ठीक है, इस इस सरफेस के नीचे एक दूसरा मीडियम मौजूद है, ठीक है। अच्छा, अब इसे हम यहाँ पर लिख भी लेते हैं कि हमारे पास जो है ये आ, ये आपके पास फर्स्ट मीडियम हो गया and this is second medium.
तो ये सिंपली आपके पास दो मीडियम को डिफ्रेंशिएट कर रही है ये लाइन, ठीक है। अब आप, अ, ये समझ लीजिएगा बेटा कि हमने इस लाइन के ऊपर जो है एक मीडियम तसव्वुर कर लिया और उस लाइन के नीचे जो है वो दूसरा मीडियम मौजूद है। One path of the light passes through the second, uh, second medium. अच्छा, अब कहा गया कि ये जो लाइट रे जब इस पॉइंट पर स्ट्राइक करेगी, स्ट्राइक करने के बाद पार्शली ये रिफ्रैक्ट हो जाएगी और पार्शली जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। देखें पार्शली जो है वो, अ, सेकंड मीडियम के अंदर जो है पेनिट्रेट कर जाएगी। अब जब ये सेकंड मीडियम के अंदर पेनिट्रेट करेगी तो एग्जैक्टली ये किसी हद तक जो है वो क्या हो जाएगी, किसी हद तक ये आप कह सकते हो कि थोड़ा सा, अ, डाइवर्ट हो जाएगी और, अ, अपना पाथ किसी हद तक चेंज करेगी, ठीक है। तो अब हम ये मानकर चलते हैं कि स्ट्रेटली पहले ये इस तरह से आ रही थी, अब अगर वो स्ट्रेट अपनी लाइन पे जाती है तो ऐसा नहीं होता। एक मीडियम जिस मीडियम में मौजूद लाइट हो-, होती है, जब वो सेकंड मीडियम में पेनिट्रेट करके इंटर होगी तो उसका जो पाथ होगा वो, अ, उसका, अ, वो किसी हद तक जो है वो उसका एंगल चेंज हो जाएगा, ठीक है। उसे हम थोड़ा सा ऐसे बना लेते हैं, ठीक है। ये आपके पास पार्शली रिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है। अब पार्शली अगर ये रिफ्रैक्ट हो गई तो ये रिफ्रैक्टेड रे हो जाएगी, रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। और कहा गया कि पार्शली जो है वो रिफ्लेक्ट भी हो गई है, तो अगर पार्शली रिफ्लेक्ट हो गई है तो वो आप यहाँ दिखा सकते हैं, ये पार्शली रिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एरो हेड तो क्लियर आपको वाज़ेह समझ में आ जाएगा कि ये इंसिडेंट रे आ रही है जो आ रही है, ठीक है। इस पॉइंट पे स्ट्राइक किया इसने और इस पॉइंट पे स्ट्राइक करने के बाद जो है पार्शली वो आपका जो है रिफ्रैक्टेड रे हो गई, तो उसे हम थोड़ा सा ऐसे बना लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा ऐसे बना लेते हैं। ये आपके पास पार्शली जो है वो रिफ्रैक्ट हो गई, ठीक है, और पार्शली जो है वो रिफ्लेक्ट हो गई। अब ये, ये जो वापसी गई है स्ट्राइक करने के बाद, इसे हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे। तो आप ये देखें आने वाली इंसिडेंट रे जो थी स्ट्राइक करने के बाद जब वो उसने, अ, दूसरे मीडियम के सरफेस पे स्ट्राइक किया तो स्ट्राइक करने के बाद वो पार्शियली रिफ्रैक्ट हुई है और पार्शियली रिफ्लेक्ट हुई है, ठीक है। ये यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया, one part of the light passes through the second pa-, uh, second medium, ठीक है। एक पार्ट जो होगा वो सेकंड मीडियम में चला जाएगा, ठीक है, एक पार्ट जो है वो सेकंड मीडियम में चला जाएगा उसका, और एंड चेंजेस इट्स पाथ, और किसी हद तक उसका पाथ चेंज हो जाएगा क्योंकि उसका पाथ पहले ऐसे था और अब पाथ चेंज होकर ऐसे हो गया, ठीक है। अच्छा, then it is called a refraction of light. तो ये जो है रिफ्लेक्शन ऑफ रिफ्रैक्शन का प्रोसेस हुआ, इसलिए हम इस लाइट रे को रिफ्रैक्टेड रे कहेंगे। While the other part of the light, और जो पार्शियली रिफ्लेक्ट हुई, while the other part of the light comes back, अपने ही मीडियम में रिफ्लेक्ट होकर वापसी आ गई, comes back to the, to its own medium and first medium, जो कि पहला मीडियम ही था जहां से लाइट रे इंसिडेंट आ रही थी, तो हम इसे हम नाम दे देंगे रिफ्लेक्टेड रे।
बस अब ये याद रखिएगा, इस तरह के कॉन्सेप्ट पर जहां पर कोई भी एक लाइट रे मौजूदा मीडियम से किसी दूसरे मीडियम के सरफेस पे स्ट्राइक करती है तो वो पार्शियली किसी हद तक रिफ्लेक्ट होती है और पार्शियली रिफ्रैक्ट होती है। ये रिफ्रैक्ट हो गई और ये आपके पास सिंपली रिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है। तो यहाँ मैंने यह मीडियम भी दिखा दिया सीक्वेंस में कि आपके पास अब जो मौजूदा पार्ट मीडियम था वो फर्स्ट मीडियम है और जिस पर स्ट्राइक करके रिफ्रैक्ट हुई है पार्शियली वो आपके पास सेकंड मीडियम है। चलिए, आप, आप उम्मीद है आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। इसका चाहे तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप उसे राइट डाउन कर सकें अपने पास रजिस्टर या कॉपी पर, और फिर एग्जैक्टली जब तक आप लोग खुद लिखेंगे नहीं तो ये सही मायनों में समझ में नहीं आएगा, क्योंकि जो हम पढ़ रहे होते हैं वो बहुत कम टाइम तक हमारे दिमाग में रहता है। जब हम उसे लिख लेते हैं, अपने एक नोट्स की शक्ल में उसे बना लेते हैं, तो अब वो फिर जो ये समझ लें उसका थोड़ा थोड़ा सा आप जब चाहें रिवीजन भी कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास रिटर्न में मौजूद है। और रिटर्न लिखने से, अपने हैंड रिटन राइटिंग लिखने से, तो उसे आपको थोड़ा सा और मज़ीद उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है और वो याद भी हो जाता है। चलिए, अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हम अपने टॉपिक को यहीं पर इख्तिताम करते हैं। आगे आने वाले टॉपिक इंशाल्लाह हमारा कौन सा होगा, law of reflection of light को हम डिस्कस करेंगे। अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।